Hello guys, welcome to my channel. तो एक बार फिर से मैं आई हूँ आपके साथ कुछ नया लेके। तो आज मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ बैक नेक डिज़ाइन। तो बहुत ही प्यारा बैक नेक डिज़ाइन बताऊँगी, बहुत ही आसान तरीके से। तो इसके लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और वीडियो को पूरा देखिए। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, जिससे हमारी नई आने वाली वीडियो की अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो ये देखिए, हमने यहाँ पे बैक पार्ट कट किया हुआ है। तो ये इसका अस्तर है और यहाँ पे ये हमारा मेन फैब्रिक है। तो इसकी जो शोल्डर है हमने साढ़े पाँच इंच रखे हुए हैं, आर्म होल को हमने साढ़े छः इंच लिया हुआ है। टोटल यहाँ पे देखिए मैंने बारह इंच लिया है और इसकी जो चेस्ट की फिटिंग है वो थर्टी एट इंच की है। तो मैंने यहाँ पे साढ़े नौ इंच पे इसमें निशान बनाया हुआ है। आप अपने हिसाब से आपका जो भी फिटिंग है वो ब्लाउज़ आप कट करके इसका बैक डिज़ाइन बना सकते हैं। तो मैंने क्या किया है, जो मैंने मेन फैब्रिक है वो मैंने सीधा रखा है और उसके ऊपर से मैंने ये अस्तर रखा हुआ है और इसको मैं इस तरह से यहाँ पे सिलाई लगा दूँगी। सिलाई लगाने के बाद में देखिए मैंने एक सिलाई को अस्तर पे लगाया हुआ है। तो इस तरह से ये बाद में मजबूत भी हो जाएगा और बार बार फूलेगा नहीं और बाद में सीधा होने में भी बहुत ही आसान तरीके से सीधा हो जाएगा। तो ये देखिए इसके बाद में देखिए मैंने क्या किया है, अस्तर और फैब्रिक दोनों को मिला के मैंने पूरे में अच्छी से सिलाई लगा दी है ताकि जो हमारा मेन फैब्रिक है और अस्तर है अच्छे से आपस में सेट हो जाए। चारों तरफ सिलाई लगाने के बाद में मैंने क्या किया है, इसे मैंने कट कर दिया है। जो भी आपको साइड का कपड़ा दिखे वो एकदम कट करके निकाल दीजिएगा, क्योंकि जो आपका मेन फैब्रिक होता है उसे थोड़ा सा बढ़ा के एक एक इंच को हमें कट करना रहता है और जो हमारा अस्तर होता है उसे हमने परफेक्ट कटिंग देनी रहती है। तो अभी मैं इसे कट कर दूँगी अच्छे से। कट करने के बाद देखिए मैंने क्या करना है, मैंने इसे डबल फोल्ड करना है और इसका जो गला है वो मैं कैनवस पेपर पे बनाऊंगी। तो इसके लिए देखिए क्या करना है, मैंने गले को ढाई इंच की इसकी चौड़ाई रखनी है और लंबाई मुझे रखनी है इसकी जो टोटल लंबाई है वो मुझे यहाँ पे दस इंच की रखनी है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इसे मैं कैनवस पेपर पे बनाऊंगी, तो इसीलिए मैं इस पर कट नहीं करूँगी। तो मैंने यहाँ पे लिया है कैनवस पेपर, क्योंकि इसका जो मेन फैब्रिक है पतला है। अगर ये मोटा होता तो हम उसी पे कट करके उसे पलट देते। तो इसे मैंने क्या किया, देखिए वहाँ पे ढाई इंच लिया है और इसकी लंबाई दे दी है मैंने। तो तेरह इंच पे मैंने इसकी लंबाई रखी हुई है, क्योंकि आ, मुझे यहाँ पे डिज़ाइन बनानी है तो इसके लिए मैंने ज़्यादा बड़ा यहाँ पे गला किया हुआ है। और इसका जो मेन गला रहेगा वो यहाँ पे देखिए साढ़े नौ इंच का रहेगा। आप अपने हिसाब से उसे कितना भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अभी देखिए मैं यहाँ से मंदिर शेप दूंगी इस तरह से। इस चौक से आपको समझ नहीं आ रहा तो मैं यहाँ पे देखिए ये इससे बताती हूँ आपको। और मैंने ये वाला यहाँ पे गला दिया है और एक इंच को मैंने ऐसे यहाँ पे इसकी पट्टी छोड़ दी है। और अभी मैं इसकी साइड से कट कर दूँगी, बीच का गला मैं इसे अभी कट नहीं करूँगी।
तो अभी यहाँ पे देखिए जो हमारा मेन गला रहेगा उसको भी मुझे यहाँ से ऐसे कर्व देना है, जैसे आप गोल गले में देते हैं सेम ऐसे ही। और अभी मैंने जो इसका अस्तर है उसे मैंने ऐसे काट लिया है और यहाँ पे इसको मैं इस पे रखे हुए सेट कर लूँगी। और इसके बाद जो भी इसका एक्स्ट्रा कपड़ा है आप कट करके निकाल दीजिएगा। और हाफ हाफ इंच यहाँ पे हमने बचा लिया है क्योंकि मुझे ये कैनवस पेपर को इसे अच्छे से कवर कर देना है। अब इसके चारों तरफ मैं लगा दूँगी ऐसे सिलाई अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से पूरे गले पे सिलाई लगा ली है। और अभी मैं इसे इस तरह से यहाँ पे देखिए डार्क एक लाइन करूँगी, जो इसकी लाइन थी उसको डार्क कर लूँगी और ऐसे बीच से पलट के और इसके जो निशान है दूसरे साइड में ऐसे बना लूँगी इस तरह से। और वहाँ पे भी हमें ऐसे ऐसे डार्क कर देना अच्छे से इस तरह से। और ये हमारा यहाँ पे गला तैयार हो गया है। और अभी मुझे इसे अपने मेन फैब्रिक पे रखे इस तरह से सेट करना है। तो सबसे पहले मैंने पलट के ऐसे बीच में एक लाइन बना ली है और उसी लाइन को मैंने ऐसे चौक से अच्छे से डार्क कर दिया है। और अभी देखिए ऊपर बिल्कुल बीच में रखते हुए और जो हमारा जो बड़ा गला है उस पर हमें ऐसे सिलाई लगानी है अच्छे से पूरे गले पे, उसी जो हमने निशान बनाए हैं उसी निशान पे अच्छे से आपको सिलाई लगानी है, ठीक है। और सिलाई बिल्कुल टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, नहीं तो क्या रहेगा आपका गला एक साइड में टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा, तो वो पहनने के बाद में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो ये देखिए मैंने इसका जो बीच का कपड़ा है वो भी अच्छे से कट करके निकाल दिया है। और अभी देखिए जो हमने छोटा गला बनाया था उसका क्या करना है, ठीक है। ये देखिए इस तरह से यहाँ से कट करके जो हमने शेप दिया था वैसे ही हमें इसे निकाल लेना है। और ये हमें अभी काम आएगा तो इसको हमें साइड रख लेना है। और सबसे पहले हमें गले को अच्छे से पलट लेना है। तो गले को पलटने के बाद आप चाहें तो इस पर प्रेस भी कर सकते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे मुझे क्या करना है, जो मैंने बीच का पार्ट निकाला था उसका मुझे बनाना है डिज़ाइन। तो उससे पहले मैं यहाँ पे प्लेट लगा दूँगी। तो ये देखिए मैंने साढ़े चार चार इंच पे यहाँ पे निशान बनाया है और यहाँ पे मैं लगा दूँगी टक्स प्लेट इस तरह से। तो दोनों साइड में मुझे ऐसे ही प्लेट लगा देनी है। तो यहाँ पे हमारा जो बैक पार्ट है अभी तैयार हो गया है और अभी मुझे इसमें डिज़ाइन तैयार करनी है। तो इसके लिए आप कोई भी पेपर ले लीजिएगा, न्यूज़पेपर वगैरह कुछ भी, या और इस तरह से जो मेन गला था ना मेरा जो रखा हुआ जो मैंने कट किया था उस गले को ऐसे रखना है और उस पर जो ऊपर के साइड में कुछ बढ़ाना घटाना नहीं है। और अभी देखिए बीच की एक लाइन खींचनी है और यहाँ पे एक एक इंच को मैंने इस तरह से निशान बना दिए हैं, ठीक है। निशान बनाने के बाद उन्हीं निशानों को मुझे एकदम सीधा करना है इस तरह से।
तो मैंने यहाँ पे अच्छे से सीधा कर लिया है। सीधा करने के बाद में देखिए क्या करना है, अभी इसको मुझे वापस से रखना है और जो शेप इसका है उसी शेप पे ऐसे लगा देना है निशान। और जो पेपर है दूसरा वाला उसको हमें थोड़ा बढ़ा के लेना है, क्योंकि हमें जब सिलाई करना है तो हमें उधर एक्स्ट्रा ही चाहिए। अभी मुझे यहाँ पे एक पतली पट्टी बना के तैयार करनी है। तो मैंने यहाँ पे देखिए करीब हाफ इंच से भी पतली मैंने यहाँ पे एक पट्टी तैयार की है। और पट्टी तैयार करने के बाद में देखिए मुझे कितनी बड़ी लंबी लंबी कट करनी है, मुझे यहाँ पे ऐसे आ, मापना है और हाफ हाफ इंच ऊपर ज़्यादा दोनों साइड में मुझे बढ़ा के लेना है और कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने सारी पट्टियाँ अच्छे से कट कर ली है और अभी मैंने जो लाइन बनाई है उन्हीं लाइनों के ऊपर रखते हुए मैं यहाँ पे गले पे इस तरह से सिलाई दे दूँगी। तो बहुत ही सुंदर ये मकर संक्रांति के लिए हमने ब्लाउज़ बनाया है। आपको अगर पसंद आएगा तो आप लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो ये देखिए हमने यहाँ पे अच्छे से एक साइड में सिलाई लगा ली है और अभी इस जो हमने यहाँ पे पट्टियाँ लगाई हैं उनको सीधा करते हुए जो लाइन बनाई थी उन्हीं के ऊपर रख रखे हैं मुझे ऐसे सिलाई लगा देनी है उसी शेप में जिस शेप में मैंने गले को कट किया था। फिर जो भी इसका एक्स्ट्रा पार्ट होगा उसे हमें बाद में कट करके निकालना है। ये देखिए इस तरह से। और अभी मुझे जो हमने गले पे निशान बनाया था उसको मुझे इस तरह से गोल गला कट कर लेना है। कट करने के बाद में मुझे यहाँ पे गले की पट्टी लगानी है। तो मैंने मेन फैब्रिक की यहाँ पे और एक पट्टी कट की थी और अभी मुझे इस तरह से गले पे रखते हुए यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है और इसे पलटते हुए यहाँ पे जैसे आप पाइपिंग लगाते हैं फ्रॉक वगैरह में या गले में, वैसे ही आपको यहाँ पे ऐसे पलटते हुए अंदर को इस पे लगानी है सिलाई। तो जो ऊपर का हमारा गला था वो बढ़िया से तैयार हो गया है। अभी देखिए मैंने यहाँ पे लूप ली है, तो मैंने यहाँ पे रेडीमेड लूप लिया। आप चाहें तो यहाँ पतली सी लूप बना भी सकते हैं। तो मैंने इसे डबल किया हुआ है। डबल करने के बाद में देखिए मैंने एक साइड में इस तरह से यहाँ पे लगाया है ऐसे, और इसे मैं दोनों साइड में ऐसे क्रॉस करती जाऊँगी और जो हमारी पट्टी है उसके ऊपर रख के और यहाँ पे देती जाऊँगी सिलाई। बहुत ही आसान तरीके से ये जो गला है बन के तैयार हो जाएगा। देखिएगा आप ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
तो यहाँ पे देखिए हमारे जो लूप है अच्छे से अटैच हो गई है। और अभी मुझे क्या करना है, यहाँ पे ये मैंने इसे कट कर देना है जो भी एक्स्ट्रा बची हुई है, और इसे मैं अभी गले में सेट करूँगी। तो इसके लिए जो बीच की यहाँ पे देखिए बीच का जो मिडिल पॉइंट है वो बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ये पिन लगा लिया है। और पिन लगाने के बाद में आपको दोनों को मिला के देखना है कि दोनों बिल्कुल बराबर हैं कि नहीं। वो चीज़ मिलाते हुए वहाँ पे निशान बना के अच्छे से तीनों जगह पिन लगा लेना है, ठीक है। पिन लगाने के बाद में देखिए मैंने यहाँ पे उसी की मिलती जुलती एक लेस ली है, उसको मैंने अच्छे से गले पे लगा के ऐसे कवर किया हुआ है। आप यहाँ पे चाहें तो अपने मनपसंद दूसरी लेस भी ले सकते हैं। और इसके बाद में जो पेपर था वो मुझे फाड़ देना है पीछे से, इस तरह से। तो यहाँ पे हमारा जो गला है पीछे का वो तैयार हो गया है। और अभी मुझे इसमें लगा देनी है लूप। तो मैंने यहाँ पे रेडीमेड लूप लगाई है इस तरह से। तो चार चार इंच के गैपिंग पे आप ऊपर से इस तरह से लूप लगा के ब्लाउज़ को तैयार कर सकते हैं। आप इसमें चाहें तो रेडीमेड लटकन भी लगा सकते हैं, नहीं तो आप घर पे बना के भी लगा सकते हैं। बहुत सारे वीडियो मैंने अपलोड किए हुए हैं, आप हमारे चैनल पे जाके ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे ये प्यारा सा ब्लाउज़ बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये हमारी वीडियो, आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और आप भी आने वाले इन त्योहारों पे अपने लिए इस तरह से खास ब्लाउज़ बनाइएगा बहुत ही आसान तरीके से। तो मिलते हैं एक ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।